आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
देखिए हमारा क्वेश्चन है कि सिद्ध कीजिए कि x belongs to R के लिए यदि a one sine x plus a दो sin x plus dash a n sin n x तक का मोड छोटा या बराबर है साइन मोड sin x के, मोड sin x के, तो मोड a one plus दो ए दो प्लस तीन ए तीन plus dash dash plus n a n छोटा या बराबर होगा एक के। ठीक है, हमें ये सिद्ध करना है। अब देखिए हमारे को जो दिया गया है हम लोग उसको लिख लेते हैं। हमारे को सबसे पहले दिया गया है a one sine x plus a दो साइन दो एक्स प्लस इसी प्रकार क्या आएगा a n sine n x. ठीक है, इसका मोड छोटा या बराबर है sin x के। ठीक है, sin x के मोड के। अब देखिए यहाँ पे अगर हम लोग मान लेते हैं फलन एफ एक्स, हमारा जो फलन एफ एक्स है वो बराबर है जो एल एच एस में दिया हुआ है, इसको हम लोग फलन एफ एक्स मान लेते हैं। ठीक है, तो हमारा फलन एफ एक्स बराबर क्या हो जाएगा, फलन एफ एक्स बराबर हो जाएगा a one sine x plus a दो साइन दो एक्स प्लस इसी प्रकार कहाँ तक a n sine n x तक। ठीक है, a n sine n x तक। अब देखिए हमारा अगर इसका हम लोग अवकलन करें तो एफ डैश एक्स आएगा क्या, तो एफ डैश एक्स बराबर कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा ए वन, ये किसका इतना इसका अवकलन कितना आएगा sin x का, कोस एक्स, ये हो जाएगा कोस एक्स प्लस ये आ जाएगा हमारा ए दो कितना जाएगा कोस दो एक्स, साइन दो एक्स का अवकलन कितना होता है कोस दो एक्स, तो ये आ जाएगा हमारा कोस दो एक्स। देखिए दो एक्स का अवकलन कितना हो जाएगा दो प्लस इसी प्रकार अंतिम में क्या आएगा हमारा n a n cos n x, cos n x. ठीक है, n a n cos n x. अब देखिए ये हमारे को एफ डैश एक्स का मान आ गया, हमारा एफ डैश एक्स का मान आ गया। अब यहाँ से अगर हम लोग एफ डैश जीरो निकाले तो वो कितना आ जाएगा, देखिए एफ डैश जीरो बराबर आ जाएगा हमारा ए वन कोस जीरो कितना हो जाएगा एक प्लस दो ए दो कोस दो जीरो, दो गुणा जीरो यही होगा ना। तो देखिए दो गुणा जीरो जीरो कोस जीरो कितना हो जाएगा वापस एक प्लस इसी प्रकार क्या आएगा, इसी प्रकार आ जाएगा एन ए एन। ठीक है, आगे बात समझ में, एफ डैश जीरो बराबर कितना जाएगा ए वन प्लस दो ए दो प्लस इसी प्रकार एन तक, है ना, एन ए एन।
अब देखिए, हमारे पास ये मान तो आ चुका है। अगर ये देखिए, हमारा देखें हम लोग मान तो ये क्या है हमारा? मोड एफ़ एक्स जो है हमारा, वो क्या हो जाएगा? मोड एफ़ एक्स हमारा छोटा या बराबर हो जाएगा। मोड एफ़ एक्स छोटा या बराबर हो जाएगा मोड साइन एक्स के। मोड साइन एक्स के। देखिए, अगर अपन प्रश्न में देखें, हमारे को जो दिया गया था तो ये देखिए, ये हमारा क्या था, इसको हमने एफ़ एक्स तो माना है। ये क्या है हमारा? एफ़ एक्स तो इसकी जगह अगर हम लोग एफ़ एक्स रख देंगे तो क्या हो जाएगा? मोड एफ़ एक्स छोटा या बराबर हो जाएगा किसके? मोड साइन एक्स के। ठीक है? तो ये आ गया हमारा मान। अब देखिए, अगर हम लोग यहाँ पे x बराबर ज़ीरो रखें, x बराबर ज़ीरो रखने पर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा मोड एफ़ ज़ीरो छोटा या बराबर होगा ज़ीरो के। तो देखिए, मोड का जो मान है वो कभी ज़ीरो से छोटा हो सकता है क्या? ऋणात्मक हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। तो इसका मतलब एफ़ ज़ीरो बराबर कितना आ गया हमारा? एफ़ ज़ीरो बराबर हमारा आ गया ज़ीरो। ठीक है? एफ़ ज़ीरो का मान कितना आ गया? ज़ीरो। अब देखिए, हम लोग अगर एफ़ डैश ज़ीरो निकालें तो अवकलनीयता से क्या होगा? एफ़ डैश ज़ीरो बराबर एफ़ डैश ज़ीरो बराबर, ये क्या जाएगा? ये आ जाएगा limit h tends to zero f h f h minus f zero बटा एच, ठीक है, बटा एच। अब देखिए इसको अगर हम लोग देखें एफ़ ज़ीरो का मान कितना हमारा? ज़ीरो, तो ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा हमारा limit h tends to zero, ये कितना हो जाएगा? एफ़ एच बटा एच, ठीक है। अब अगर हम लोग दोनों पक्षों पे मोड़ ले लें, दोनों पक्षों पर मोड़ ले तो क्या आ जाएगा? ये हो जाएगा एफ़ डैश ज़ीरो का मोड़, है ना? ये होगा अगर दोनों पक्षों पे मोड़ ले हम लोग तो कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा एफ़ डैश ज़ीरो का मोड़, एफ़ डैश ज़ीरो का मोड़ बराबर हो जाएगा limit h tends to zero और ये क्या जाएगा? मोड एफ़ एच बटा एच, मोड एफ़ एच बटा एच, ठीक है, जो कि छोटा या बराबर होगा, ये जो फलन है हमारा ये छोटा या बराबर होगा limit h tends to zero किसके? साइन एच, नहीं तब क्या था हमारा? साइन एच बटा एच के। तो ऐसा क्यों हुआ, इसका मैं नीचे कारण लिख देता हूँ। क्योंकि देखिए मोड एफ़ एक्स जो था हमारा, भी हमने मान निकाला कि मोड एफ़ एक्स जो है हमारा ये छोटा या बराबर है मोड साइन एक्स के, ठीक है, मोड साइन एक्स के, है ना। तो देखिए अगर हम लोग फलन का अगर साइन एक्स में रखेंगे तो ये मोड एफ एक्स जो है वो छोटा या बराबर था, तो साइन एच बटा एच से छोटा ही बराबर होगा ये, है ना। ठीक है, तो देखिए अब अगर हम लोग इसको आगे हल करें तो इसका मान कितना है, एक। तो यहाँ से हमारा निकल के क्या है निष्कर्ष, निष्कर्ष निकल के आया कि एफ डैश जीरो जो है ना ये छोटा या बराबर होगा किसके, एक के, किसके, एक के। ठीक है, तो देखिए अगर ये छोटा या बराबर होगा एक के तो एफ डैश जीरो का मान हमने ऊपर निकाला था, हमारा एफ डैश जीरो का मान हमने निकाला था, वो कितना है, वो है हमारा मोड ए वन प्लस दो ए दो प्लस तीन ए तीन प्लस इसी प्रकार कहाँ तक एन ए एन। ठीक है, इसका मोड छोटा या बराबर हो जाएगा किसके, एक के। ठीक है, हमारे को यही सिद्ध करना था और ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।